हम क्यों अब खुश नहीं रह सकते क्योंकि बच्पन से हमें ये सिखाया आता है कि आपको ये चाहिए जब तक आपको ये नहीं मिलेगा तब तक आप खुश नहीं रह सकते जब तक आप दस्वी पास नहीं करेंगे तब तक आप खुश नहीं होगे चलो भई दस्वी पास कर लिए जब तक आप ये नौकरी नहीं ले लेंगे और उस नौकरी में भी आपको पचास हजार की तन खाँ चाहिए चलो वो भी मिल जाती है फिर भी हम खुश नहीं है जैसे ही वो पचास हजार की नौकरी मिलती है वो जो खुशी है न वो सिर्फ पांच मिनिट तक ही रहती है उसके बाद वही रोना लगा रहता है कि भाई ये तो एक लाख की नौकरी होनी चाहिए थी हम तो कहां रह गए पीछे तो हर समय एक ही बात जब तक ये नहीं मिलेगा तब तक खुशी नहीं मिलेगी मैं ये नहीं कह रहा है कि आपको इच्छाएं नहीं होनी चाहिए आगे बढ़ने की इच्छाएं होंगी जिन्दगी है तो इच्छाएं भी होंगी लेकिन हर चीज हर सही वक्त पे आपको मिल जाएगी इसका आपको विश्वास रखना है देखिए आप जीवित हैं आप तो अपना दिल नहीं धड़का रहे न अपने आप धड़क रहा है जब आप अपने माता जी के पेट में थे तब आप तो अपना शरीर नहीं जोड रहे थे किसी ने आपके लिए जोड के दिया आपको बनाया आपको पैदा किया आपके अंदर सांस पहली फूंकी आपने तो यह सब नहीं किया न अपने आप तो क्यों आपको लगता है कि यह जो कर रहा है यह आपको छोड़ देगा मैं यह नहीं कह रहा कोई भगवान पर विश्वास करो और किसी मूर्ती के आगे बैढ़ जा और दस बार अपना सर जो कहो नहीं बस अपनी जिन्दगी जियो अगर आप धार्मिक हैं या नहीं है इसका कोई माइना नहीं है आप खुश रहिए अब में अब में खुश रहे आपको कुछ नहीं चाहिए Qush रहने के लिए जो भी चाहिए आपको मिल जाएगा सही वक्त पे वो आपके पास आएगा ही आएगा पांच साल के होए दस साल के होए पंदरा बीस चलता ही जाएगा भाई हर समय एक positive attitude रखिए मतलब एक अच्छी सोच की तरफ चाहिए गंदे सोच की तरफ लोगों के साथ रहना बंद करिए जो हर समय पस सोचते हैं यार यह हो जाएगा यह गलत नहीं सोच वालों के साथ अवाइड अपनी सोच रखिए और बस हाँ सब अच्छा ही होगा इस विश्वास को अपने दिल में डाल लीजे एक बार अपने ये विश्वास अपने दिल में बसा दिया इसको जाने नहीं देना कि जो होता है अच्छे के लिए होता है और मैं अच्छाई ही की तरफ ही जा रहा हूं उमर भढ़ना अच्छाई ही अच्छाई की तरफ ही जाना है इसका सबसे अच्छा मतलब कहलो की जो साइन है मतलब जो मकसद है वो आपको पता चल रहे हैं आप अच्छाई की तरफ ही जा रहे हैं आपकी उमर भढ़ रही है आप जीवित हैं आप हर दिन सांस ले रहे हैं, मतलब आप अच्छाई की तरफ जा रहे हैं, वरना अगर इस धर्ती को आपकी जरूरत नहीं है, वो आपको कभी भी खतम कर देगी, आपकी जरूरत है, अच्छाई की तरह, खुश की तरह, पैसा इस जिन्दगी का मकसद नहीं है, पैसा जरूरी है, मैं यह नहीं कह रहा हूं, खाने के लिए, कपड़ा, रोटी, कपड़ा, मकान के लिए पैसा जरूरी है, मुझे पता है, और जितना पैसा चाहिए, वो आपको मिल रहा है, आप भूके नंगे नहीं हैं, अब सड़क पर नहीं रह रहे हैं, आपके शरीर पर कपड़ा है, आप अब तक तो खाना खाते आते रहें, आपके उपर च्छत हैं, बस फिर आप सही राह चल रहे हैं, चिंता की क्या बात है, यह चलता रहेगा, विश्वास रखिये, पर दिल में खुशी रखिये, आपको, आप इस खुश रहने के लिए, अब आपकी मर्जी है, अब आप ना खुश रहें, तो यह इसमें कुछ नहीं कर सकते, बट लेकिन आपको खुशी की तरफ एक बहुत पॉजिटिव आटिट्योड जिसों कहते हैं, मतलब अच्छाई की तरफ, अच्छी सोच की तरफ बढ़ना है, यह रखिये अपने दिल में बसागे रखिये, जो होगा भाई अच्छाई हो रहा है, और सही वक्त पर सही चीज मुझे मिलेगी ही मिलेगी, इस विश्वास से जिन्दगी जिये, खुशी खुशी जिये, क्यों क्योंकि एक बाद याद रखिये, आप यहां पर घुमने फिरने आएं इस धर्ती पर, और आपका जो वक्त है वो भी लिमिटेड है, वो भी सीमित है, थोड़ा ही वक्त के लिए आप आएं इस धर्ती प आएंगे, आप ना कुछ लेकर आए थे, ना कुछ लेकर जाना है, जो है आपके पास है, खुश रहिए अब में, अब में खुश रहेंगे, आपका पास्ट अच्छा हो जाएगा, आने वाला कल अच्छा हो जाएगा, जो कल गया वो अच्छा हो जाएगा, जो आने वाला क तो वो अच्छा हो जाएगा, जो आज है, वो भी अच्छा हो जाएगा, सब कुछ अच्छा ही होगा, इसलिया आप जीवित हैं, अगर separately और आपको इस धर्ति ने जब फैसला कर लिया कि भाई, आपके साथ अच्छा नहीं हो ना, तो आपको खतम कर देगी अगले ही दिन अगले ही दिन ही अगले ही शन तो जो हो रहा है बहुत अच्छा हो रहा है आप वही हैं जहां ये भगवान या ये धर्ती आपको चाहती है आप वही हैं और उसी स्पीड से आप आगे बढ़ रहे हैं जिस स्पीड से आपको जीना चाहिए, खुश रहिए और खुश रहने का ही आपको सला में देना चाहता हूँ, अगर आप ना खुश हैं, तो आप अपने उपर खुद ही अत्याचार कर रहे हैं, फिर अपनी सोच बदलिये, आपको अपनी सोच बदलिये, meditation, ध्यान लगाईए, ध्यान लगाने से क्या होता है, आप एक शुन्यमन में आते हैं, जहां पर सारी गलत फैमिया negativity खतम हो जाती है, बस एक ही सला दूँगा, जो हो रहा है, अच्छा हो रहा है, आगे बढ़िये, खुश रहिए, जिस भी situation में है, खुश रहिए, बस देखते जाएए, सब चीज़ें अच्छे हो रही है, आगे भी अच्छे होंगे,